नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। प्रकृति ने कई पेड़ पौधों को औषधीय गुणों से भरपूर रखा है। इन्हीं में से एक कचनार का पेड़ भी है, जो अधिकतर कंडी क्षेत्र में ही पाया जाता है। मार्च मध्य के बाद फूलों से लदने वाले इस पेड़ की पत्तियां, तना एवं फूल इत्यादि सभी उपयोगी हैं। कचनार की गणना सुंदर एवं उपयोगी वृक्षों में होती है। इसकी अनेक प्रजातियां पाई जाती हैं। इनमें से गुलाबी कचनार का सबसे ज़्यादा महत्व है। कचनार के फूलों की कली लंबी, हरी एवं गुलाबी रंगत लिए हुए होती है। आयुर्वेद में इस वृक्ष को चमत्कारिक और औषधीय गुणों से भरपूर बताया गया है। कचनार के फूल और कलियां वात रोग, जोड़ों के दर्द के लिए विशेष लाभकारी हैं। इसकी कलियों की सब्जी एवं फूलों का रायता खाने में स्वादिष्ट और रक्त पित्त फोड़े फुंसियों को शांत करता है। कचनार का फूल कितना खूबसूरत होता है, देखते ही बस जी मचल जाता है और ये है भी बहुत उपयोगी। अगर पूरा देश जान जाए कि ये किस रोग की दवा है तो बस ये समझ लीजिए कि बेचारा दुर्लभ फूल की श्रेणी में आ जाएगा। हो सकता है कि तब सरकार को इसे प्रतिबंधित फूल घोषित करना पड़े। ayurvedic औषधियों में ज़्यादातर कचनार की छाल का ही उपयोग किया जाता है। इसका उपयोग शरीर के किसी भी भाग में ग्रंथ यानी कि गांठ को गलाने के लिए किया जाता है। इसके अलावा रक्त विकार एवं त्वचा रोग जैसे दांत, खाज, खुजली, एक्जिमा, फोड़े फुंसी इत्यादि के लिए भी कचनार की छाल का उपयोग किया जाता है। इसके कई नाम मिलते हैं। संस्कृत में कश्चनार, हिंदी में कचनार, मराठी में कोरल, कांचन, गुजराती में चंपा काटी, बंगाली में कांचन इत्यादि नामों से जाना जाता है। इसके छाल का चूर्ण तीन से छः ग्राम की मात्रा में प्रयोग किया जाता है। इसके फूलों का रस 10 से 20 मिलीलीटर की मात्रा में प्रयोग किया जाता है और छाल का काढ़ा 40 से 80 मिलीलीटर की मात्रा में प्रयोग किया जाता है। कचनार की छाल का महीन पिसा हुआ छना हुआ चूर्ण तीन से छः ग्राम, आधा से एक चम्मच ठंडे पानी के साथ सुबह शाम लें। इसका काढ़ा बनाकर भी सुबह शाम चार चार चम्मच की मात्रा में ठंडा करके एक चम्मच शहद मिला करके आप ले सकते हैं। अब आइए जानते हैं कि किन किन रोगों में इसका कैसे प्रयोग कर सकते हैं आप। सूजन में कचनार की जड़ को पानी में घिसकर लेप बना लें और इसे गर्म कर लें। इसके गर्म गर्म लेप को सूजन पर लगाने से आराम मिलता है। इसके अलावा अगर आपके मुंह में छाले हो गए हों तो कचनार की छाल का काढ़ा बनाकर उसमें थोड़ा सा कत्था मिलाकर छालों पर लगाने से आराम मिलता है। इसके अलावा आप बवासीर से अगर पीड़ित हैं तो कचनार की एक चम्मच छाल को एक कप मट्ठा यानी कि छाछ के साथ दिन में तीन बार सेवन करने से बवासीर में खून गिरना बंद हो जाता है। कचनार की कलियों के पाउडर को मक्खन और शक्कर मिलाकर ग्यारह दिन खाएं। आंतों में कीड़े हो तो कचनार की छाल का काढ़ा पिएं, ठीक हो जाएगा। इसके अलावा अगर आप प्रमेह रोग से पीड़ित हैं तो कचनार की हरी एवं सूखी कलियों को चूर्ण और मिश्री मिलाकर प्रयोग किया जाता है। इसके चूर्ण और मिश्री को समान मात्रा में मिला करके एक एक चम्मच दिन में तीन बार कुछ हफ्ते तक खाने से प्रमेह रोग में लाभ होता है। इसके अलावा अगर आप गंडमाला से पीड़ित हैं तो कचनार की छाल का काढ़ा बनाकर उसमें सोंठ का चूर्ण मिलाकर आधे कप की मात्रा में दिन में तीन बार पीने से गंडमाला रोग ठीक हो जाता है। इसके अलावा अगर आपको भूख न लगने की समस्या हो रही है तो कचनार की फूल की कलियां घी में भूनकर सुबह शाम खाने से आपको भूख लगने लगेगी, यानी कि आपकी भूख बढ़ जाएगी। इसके अलावा आप गैस की तकलीफ से पीड़ित हैं तो कचनार की छाल का काढ़ा बनाकर इसमें 20 मिलीलीटर काढ़ा में आधा चम्मच पीसी हुई अजवाइन मिलाकर प्रयोग करने से लाभ मिलता है। सुबह शाम भोजन करने के बाद इसका सेवन करने से आफरा यानी कि पेट का फूलना एवं गैस की तकलीफ दूर होती है। खांसी और दमा, शहद के साथ कचनार की छाल का काढ़ा दो चम्मच की मात्रा में दिन में तीन बार सेवन करने से खांसी और दमा में आराम मिलता है। इसके साथ साथ अगर आपके दांतों में दर्द हो रहा हो तो कचनार के पेड़ की छाल को आग में जलाकर उसके राख को बारीक पीसकर मंजन बना लें। इस मंजन से सुबह एवं रात को खाना खाने के बाद मंजन करने से दांतों का दर्द तथा मसूड़ों से खून का निकलना बंद हो जाता है। कचनार की छाल को जलाकर उसके राख को पीसकर मंजन बना लें। इससे मंजन करने से दांत का दर्द और मसूड़ों से खून का निकलना बंद होता है। इसके अलावा दांतों के रोग के लिए कचनार की छाल को पानी में उबाल लें और उस उबले हुए पानी को छानकर एक शीशी में बंद करके रख लें। यह पानी 50-50 मिलीलीटर की मात्रा में गर्म करके रोजाना तीन बार कुल्ला करें। इससे दांतों का हिलना, दर्द, खून निकलना, मसूड़ों की सूजन और पायरिया खत्म हो जाता है। इसके अलावा आफरा में यानी कि पेट में गैस बनता हो तो कचनार की जड़ का काढ़ा बनाकर सेवन करने से आफरा दूर होता है। जीभ एवं त्वचा का सुन्न होना, कचनार की छाल का चूर्ण बनाकर दो से चार ग्राम की मात्रा में खाने से रोग में लाभ होता है। इसका प्रयोग रोजाना सुबह शाम करने से त्वचा एवं रक्त ग्रंथियों की क्रिया ठीक हो जाती है, त्वचा की सुन्नता दूर होती है। इसके अलावा कब्ज में कचनार के फूलों को चीनी के साथ घोंटकर शरबत की तरह बनाकर सुबह शाम पीने से कब्ज दूर होती है और मल साफ होता है। कचनार के फूलों का गुलकंद रात में सोने से पहले दो चम्मच की मात्रा में कुछ दिनों तक सेवन करने से कब्ज दूर होती है। इसके अलावा आप कैंसर से अगर पीड़ित हैं तो कचनार की छाल का काढ़ा बनाकर पीने से पेट का कैंसर ठीक हो जाता है। दस्त अगर आपको बार बार आ रहा है तो कचनार की छाल का काढ़ा बनाकर दिन में दो बार पीने से दस्त रोग ठीक हो जाता है। पेशाब के साथ खून आना, कचनार के फूलों का काढ़ा बनाकर सुबह शाम पीने से पेशाब में खून का आना बंद हो जाता है। इसके सेवन से रक्त प्रदर एवं रक्त स्राव इत्यादि भी ठीक होता है। इसके साथ साथ आप बवासीर यानी कि अर्श से पीड़ित हैं तो कचनार की छाल का चूर्ण बना लें और यह चूर्ण तीन ग्राम की मात्रा में एक गिलास छाछ के साथ लें। इसका सेवन प्रतिदिन सुबह शाम करने से बवासीर एवं खूनी बवासीर में बेहद लाभ मिलता है। कचनार का चूर्ण पाँच ग्राम की मात्रा में प्रतिदिन सुबह पानी के साथ खाने से बवासीर ठीक होता है। इसके अलावा अगर आपको खूनी दस्त आ रहा हो तो दस्त के साथ खून आने पर कचनार के फूल का काढ़ा सुबह शाम सेवन करना चाहिए। इसके सेवन से खूनी दस्त यानी कि रक्तातिसार जिसे हम बोलते हैं, उसमें लाभ मिलता है। इसके अलावा रक्त पित्त में कचनार के फूलों का चूर्ण बनाकर एक से दो ग्राम चूर्ण सुबह शाम चाटने से रक्त पित्त का रोग ठीक होता है। कचनार का साग खाने से भी रक्त पित्त में आराम मिलता है। यदि मुंह से खून आता हो तो कचनार के पत्तों का रस सिक्स ग्राम की मात्रा में पिएं। इसके सेवन से मुंह से खून आना बंद हो जाता है। कचनार के सूखे फूलों का चूर्ण बनाकर लें और यह चूर्ण एक चम्मच की मात्रा में शहद के साथ दिन में तीन बार सेवन करें। इसके सेवन से रक्त पित्त में लाभ होता है। इसके फूलों की सब्जी बनाकर खाने से भी खून का विकार यानी कि खून की खराबी दूर होती है। इसके अलावा कुबड़ापन, अगर कुबड़ापन का रोग बच्चों में है तो उसकी पीठ के नीचे तो उसकी पीठ के नीचे कचनार का फूल बिछाकर सुलाने से कुबड़ापन दूर होता है। लगभग एक ग्राम का चौथाई भाग कचनार और गुग्गुल को शहद के साथ मिलाकर सेवन करने से कुबड़ापन दूर होता है। कुबड़ापन को दूर करने के लिए कचनार का काढ़ा बनाकर सेवन करना चाहिए। इसके अलावा अगर आपको घाव हो गया है तो कचनार की छाल का काढ़ा बनाकर सुबह शाम पीने से घाव ठीक होता है एवं इसके काढ़े से घाव को धोना भी चाहिए। स्तनों की गांठ के लिए कचनार की छाल को पीसकर चूर्ण बना लें। यह चूर्ण लगभग आधे ग्राम की मात्रा में सौंठ और चावल के पानी यानी कि धोवन के साथ मिलाकर पीने और स्तनों पर लेप करने से गांठ ठीक होती है। उपदंश यानी कि गर्मी का रोग या सिफिलिस बोलते हैं जिसे, कचनार की छाल, इंद्रायणी की जड़, बबूल की फली, छोटी कटेरी के जड़ एवं पत्ते और पुराना गुड़ 125 ग्राम, इन सभी को 2.80 किलोग्राम पानी में मिलाकर मिट्टी के बर्तन में पकाएं और यह पकते पकते जब थोड़ा सा बचे तो इसे उतार कर छान लें। अब इसे एक बोतल में बंद करके रख लें और सुबह शाम सेवन करें, उपदंश दूर होगा। इसके अलावा सिर का फोड़ा हो गया हो आपको तो कचनार की छाल, वरना की जड़ और सूंठ को मिलाकर काढ़ा बना लें। यह काढ़ा लगभग 20 से 40 ग्राम की मात्रा में सुबह शाम पीना चाहिए। इसके सेवन से फोड़ा पक जाता है और ठीक हो जाता है। इसके काढ़े को फोड़े पर लगाने से भी लाभ होता है। इसके अलावा आप अगर चेचक से परेशान हैं, यानी कि मसूरिका से परेशान हैं, तो कचनार की छाल से काढ़ा बनाकर उसमें सोने की राख डालकर सुबह शाम रोगी को पिलाने से लाभ होता है। इसके अलावा गले की गांठ के लिए कचनार की छाल का काढ़ा बनाकर इसमें 20 ग्राम काढ़े में सौंठ मिलाकर सुबह शाम पीने से गले की गांठ ठीक हो जाती है। गलकोश प्रदाह यानी कि गले की सूजन में खैर यानी कि कत्था के फल, दाड़िम पुष्प और कचनार की छाल, इन तीनों को मिलाकर काढ़ा बना लें और इससे सुबह शाम गरारा करने से गले की सूजन मिटती है। सिनवार के सूखे पत्ते को धूम्रपान की तरह प्रयोग करने से भी रोग में आराम मिलता है। इसके अलावा अगर आपका गला बैठ गया हो तो कचनार मुंह में रखकर चबाने या चूसने से गला साफ होता है। इसको चबाने से आवाज़ मधुर यानी कि मीठी होती है और यह गाना गाने वाले व्यक्तियों के लिए विशेष रूप से लाभकारी होता है। कचनार के फूल थायराइड की सबसे अच्छी दवा है। लीवर में कोई तकलीफ हो तो कचनार की जड़ का काढ़ा पिएं, आपको लाभ होगा। इसमें एक सावधानी रखनी होती है आपको कि कचनार देर से हजम होती है और कब्ज पैदा कर सकती है, इसीलिए इसका सेवन ज़्यादा मात्रा में या बहुत ज़्यादा मात्रा में ना करें, डॉक्टर की सलाह के बाद ही करें। तो देखा दोस्तों आप सभी ने, आज हम आप सभी के लिए एक औषधि लेकर के आए थे जिसका नाम है कचनार। ये आप सभी के लिए बेहद ही बेनिफिशियल साबित होती है। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।